डियर एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी अपने क्लास में हम लोग देखेंगे Compartment Exam 2022 के लिए important question class 12 chemistry से on the basis of Term 2। इससे पहले मैंने जो क्वेश्चंस आपको दिया था chemistry का 21 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसमें कुछ बच्चों ने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि मैम क्या ये क्वेश्चन Term 2 के आधार पर है, तो बिल्कुल Term 2 के आधार पर था, इसलिए यहाँ मैंने मेंशन भी कर दिया है कि Term 2 के आधार पर था, है था नहीं है, ये भी क्वेश्चन Term 2 पर ही है। ओके, दोनों बातें हो गई। साथ ही साथ कुछ बच्चों ने मतलब उसमें कमेंट सेक्शन में लिखा है उस वीडियो में कि मैम इसका सॉल्यूशन भी करवा दीजिए, ये सब सारी बातें। तो देखिए वहाँ पे जो क्वेश्चंस मैंने दिया था, आपको कहा हुआ है कि Term 2 प्रिपरेशन कराने वाला जो वीडियो है मेरा class 12 Term 2 complete preparation chemistry, उसका प्लेलिस्ट आप एक बार ज़रूर वॉच करें। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले भी मैं एक बार कहूँगी आपसे कि आप उस, उस प्लेलिस्ट को ज़रूर ओपन करें और उसमें जो आपका है उसको देखें और फिर इस वीडियो को भी देखें, आपका कंप्लीट कवर हो जाएगा कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्लास को और देखते हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और विद आंसर। यहाँ पे मैंने आपके ही डिमांड पर आपके लिए ये काम किया है कि आंसर के साथ यानी सॉल्यूशन के साथ आपको ये चैप्टर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं बता रही हूँ। ओके, तो देखिए इस वीडियो में कवरेज क्या क्या जाएगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिकल काइनेटिक्स और सरफेस chemistry, ये तीन टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, और यही टॉपिक क्या है, ओवरऑल फिजिकल chemistry का टॉपिक है। ठीक है ना, क्लियर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, आ, देखिए reduction potential value of Na, standard reduction potential value of Na, Cu, Ag, R दे रखा है respectively, which one will be strongest reducing agent and which one will be the weakest reducing agent. तो देखिए यहाँ पे इसको स्टार मार के ध्यान रखिएगा। इसमें होता क्या है, कभी कभी क्वेश्चन अरेंज करने के लिए भी देता है, तो वहाँ पे भी ये कॉन्सेप्ट आपका चलेगा। तो जान लीजिए कि स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, इसमें सोडियम है, having lower reduction potential. Sodium का कितना है, माइनस टू पॉइंट सेवन वन four है, जबकि दोनों का पॉजिटिव है। तो सबसे लोएस्ट रिडक्शन पोटेंशियल किसका हुआ, सोडियम का हुआ, इसलिए स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा। यानी इससे आपने ये समझ लिया कि जितना, जितना लोएस्ट, लोअर रिडक्शन पोटेंशियल होगा रिड्यूसिंग एजेंट उतना ही स्ट्रांग होगा। ठीक है, उसी तरह से वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट एजी होगा, having high, higher reduction potential. Ag का रिडक्शन पोटेंशियल देखिए पॉजिटिव में सबसे हाईएस्ट है, इसलिए ये वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can can a nickel spatula be, be use to stir a solution of copper sulphate, support your answer with reason. ठीक है, तो देखिए नो, यहाँ पे आंसर हो गया कि नो, मतलब निकल स्पैचुला से आप स्टर नहीं कर सकते हैं किसे, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को। तो क्यों, देख लीजिए, since nickel electrode has lower value of reduction potential than copper electrodes, ठीक है, therefore nickel has more tendency to lose electrons, that is undergoes oxidation than that of copper. If a nickel spoon is used to stir CuSO4 solution, it will displace Cu from CuSO4. यही काम है कि क्या होगा, निकल रिप्लेस कर देगा कॉपर को, खुद उसकी जगह पे चला जाएगा। ये आप जो तो देखिए तो क्या होगा कि यहाँ पे spoon is use to stir CuSO4 solution, it will displace Cu from CuSO4, hence a nickel spoon can not be use to stir CuSO4 solution. ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, rusting of iron is quicker in saline water than in ordinary water, why is it so? The presence of saline water helps in the flow of electric current through the local galvanic cell formed at the exposed surface of iron and therefore enhances the rate of corrosion. Next है क्वेश्चन फोर नंबर है, how is a standard electrode potential of a cell related to equilibrium constant Gibbs free energy. इसको ध्यान से देख लीजिए, इसे इसको अगर आपने ध्यान में रखा तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी इससे रिलेटेड आएगा तो आप उसे बना पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। तो बस ये जो क्वेश्चन मैंने यहाँ डाला है सिर्फ इस पर्पज से कि पर्पस दो तरह का सॉल्व हो जाए, एक तो ये क्वेश्चन आ गया तो लिख सकें आप, और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आ गया तो भी आपको फॉर्मूला पता होगा तो सब करके कैलकुलेट कर सकते हैं आप, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो है वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से इस रिलेशन के थ्रू जुड़ा होता है, जहाँ ई इस ई सेल क्या है, E naught cell, standard electrode potential of cell है, R gas constant, T temperature and number of electrons है, एफ जो है फराडेज कांस्टेंट है एंड के सी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। और गिब्स फ्री एनर्जी के साथ ये रिलेशन होता है, देखते जाइए आप लोग, ये सब पहले भी मैंने बताया है Term 2 में भी प्रिपरेशन के वक्त। तो यहाँ पे गिब्स फ्री एनर्जी के साथ जो रिलेशन होता है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का, तो ये होता है, जहाँ आपने समझ लिया कि डेल्टा जी नॉट क्या है, change in Gibbs free energy है, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, एफ फराडेज कांस्टेंट है और ई नॉट सेल क्या है, standard electrode potential of cell है, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। नेक्स्ट देखिए, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, the conductivity of metals decreases while that of electrolyte increases with increase in temperature, why. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कंडक्टिविटी ऑफ मेटल जो है टेम्परेचर बढ़ने पे डिक्रीज करता है जबकि इलेक्ट्रोलाइट का इंक्रीज करता है, ठीक है, यही है क्वेश्चन। तो देखिए आंसर क्या होगा, with increase in temperature the kinetic energy of metal cation increases and obstruct the free flow of electrons, decreasing the conductance of metal, while in case of electrolytes increased temperature increases the mobility of ions ठीक है, this increases the conductance of ions. ठीक है, क्लियर। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आप एक बार पढ़ते जाएंगे, आपने थ्योरी पहले भी पढ़ा हुआ है, पढ़ेंगे आपके समझ में आ जाएगा कि क्यों कैसे होता है। इलेक्ट्रॉन का मोशन रहता है, जब इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तभी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what are, what are the factors on which conductivity of an electrolyte depends. मतलब कि कंडक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स किस चीज़ पे डिपेंड करता है। तो देखिए, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे, size of the ion produce पे, nature of solvent and its viscosity पे, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे और टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। ये जो आप यहाँ पे ये जो पॉइंट देख रहे हैं लिखा हुआ सिर्फ, तो ये टू मार्क्स के क्वेश्चंस में हो आएगा, तो आप सिर्फ पॉइंट लिखेंगे। इसका अगर एक्सप्लेनेशन आपको समझना है कि ये कैसे काम करता है, तो ये मैंने आपको Term 2 वाले वीडियो में पढ़ा रखा है डिटेल में, वहाँ आप देख लें। मैंने जो कहा कि ये तीन टॉपिक जो पढ़ा रही हूँ अभी बता रही हूँ, उसका पहले Term 2 का वीडियो देख लें, उसमें क्वेश्चंस को अच्छे से आपको मैंने पूरा समझाया था। तो उसको करना क्या है उसको देख लीजिए, उसके बाद इसको आके देख लीजिए, हो गया। इसमें तो तीनों मिक्स है, वहाँ अलग अलग है, ठीक है ना। तो आपका दो बारी जाएगा, एक बारी वहाँ देखने में अलग अलग और एक बारी इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिए, इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। What is the half cell potential for F E three plus F E electrode in which F E three मतलब कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एफ ई थ्री, ये जो बिग ब्रैकेट देख रहे हैं ना, इसको कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं। Concentration of F E three plus zero point one M और ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, बीच में याद आ गया मुझे, कुछ बच्चे जैसे देखिए कमेंट सेक्शन में आप डालते हो तो समझ में आता है कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है आप लोगों को। तो देखिए जैसे आप कहेंगे कि मैम यही क्वेश्चन आ जाएगा, बस यही पढ़ लूँ तो कंपार्टमेंट पास हो जाएंगे, तो मैं बार बार ये भी तो बोल रही हूँ ना, आप लोग को ध्यान देना है कि Term 2 का जो आपका प्रिपरेशन वाला है उस वीडियो को भी एक बार देखना ज़रूर, उसके बाद इसको देखिएगा। तो जैसे क्या होगा कि ये क्वेश्चन दिया, अगर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन देना है तो ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन तो है नहीं, ये टू से थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है, तो टू मार्क्स का क्वेश्चन कोई तो एड ऑन करेगा उसमें, तो हो सकता है कोई भी पीछे जो भी अभी बताया है उसमें से कोई एक जोड़ देगा तो टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वो डिपेंड करता है, जैसे क्वेश्चन जब सेट किया जाता है तो उसमें नो नीड कि यही क्वेश्चन बस यही दे देगा और हो गया, इसके साथ कुछ और भी एक जोड़ के दे देगा, तो वो भी आपको करना होता है। इसलिए बार बार कहती हूँ आप लोगों को कि बातों को ध्यान से सुनिए और समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि बातें अगर आप स्किप कर देंगे तो फिर कैसे समझेंगे, है ना। तो वीडियो जो बनाई जाती है आप लोगों के लिए, सिर्फ आप बच्चों के हेल्प के लिए कि आपका हेल्प हो जाएगा, आपका कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए इतनी सारी बातें हो गई, क्योंकि बताना ज़रूरी है क्योंकि बच्चे कमेंट में डालते हैं सारी बातें, तो उनको डिस्कस करना ज़रूरी हो जाता है। यहाँ देखिए ये क्वेश्चन दे रखा था, तो ये पहले भी बताया उस वीडियो में, यहाँ भी बता देती हूँ कि इस टाइप का छोटा सा क्वेश्चन आएगा तो बस according to Nernst equation F E three plus F E डाला। ये फॉर्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों, ये फॉर्मूला है, फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। इसका वैल्यू दे रखा था, लिख दिया। और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ दिखा रहा है कि तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे यूज हो रहा है, तो तीन इलेक्ट्रॉन और लॉग वन जीरो पॉइंट वन, तो इसको सॉल्व किया, टेन हो गया तो वन हो गया। लॉग टेन का वैल्यू कितना हो गया, वन हो गया, है ना। पूरा मैंने उतना नहीं किया है, इसको हटाया तो यहाँ ऊपर कर दोगे ना टेन लॉग टेन, तो लॉग टेन का मतलब हो गया वन, तो फिर ये रह गया और ये आपका आंसर इतना वोल्ट आ गया। क्वेश्चन नंबर एट आइए, तो क्वेश्चन नंबर एट है what will be the effect of temperature on rate constant. ठीक है, तो बस इसको ध्यान से कर लीजिए। हाँ, आप में से कुछ बच्चों ने कहा कि आप लोगों को मिसलीड किया जा रहा है, आर्हेनियस इक्वेशन तो Term 2 में पढ़ना ही नहीं था। तो ये एक बात आपको बता दूं यहाँ पे कि आर्हेनियस इक्वेशन आपको ध्यान से देखेंगे सिलेबस को, तो सिलेबस समझिए कि क्या था सिलेबस Term 2 का। मैंने पहले सिलेबस डिस्कस किया था आपसे, तब वीडियो डाला था। तो अगर ये क्वेश्चन पूछ रहा है टेम्परेचर डिपेंडेंट, तो वो आपको एक्सप्लेन करने के लिए आर्हेनियस इक्वेशन का हेल्प लेना होगा। आर्हेनियस इक्वेशन आपको बनाना नहीं था, डेरिवेशन नहीं पढ़ना था उसका, लेकिन इक्वेशन का जो नॉलेज था वो लेना था आपको, ताकि आप न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। I hope कि मैंने जितने भी क्वेश्चंस आपने कमेंट सेक्शन में डाल रखे थे सबका सॉल्यूशन देती जा रही हूँ बीच बीच में। तो चलिए, the rate constant of reaction is nearly doubled with ten degree rise in temperature. However, the exact dependence of the rate of a chemical reaction on temperature is given by Arrhenius equation. ये एक कहा कहने के लिए होता है कि दस डिग्री राइज करता है टेम्परेचर, लेकिन अगर आपको टेम्परेचर डिपेंडेंसी की बात करनी है तो उसके लिए आर्हेनियस इक्वेशन है, जो कि ये होता है, जहाँ ए आर्हेनियस फैक्टर है या फ्रीक्वेंसी फैक्टर बोलते हैं, टी टेम्परेचर है in kelvin, R gas constant है और ई ए जो है वो एक्टिवेशन एनर्जी है। क्लियर, आगे बढ़ जाइए, क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए फटाक से। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, mention the factors that affect the rate of our chemical reaction. Chemical reaction को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स बताने हैं आपको। तो नंबर फर्स्ट है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स और pressure in case of gas. देखिए यहाँ रिएक्ट मतलब जब आपका गैस स्टेट में, गैसेस स्टेट में रिएक्टेंट होगा तो वो प्रेशर, पार्शियल प्रेशर की बात की जाती है, ऐसे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट होता है। दूसरा हो गया टेम्परेचर, तीसरा हो गया प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट। तो याद रखिए ये जो तीन चीज आप देख रहे हैं ना, ये लॉन्ग क्वेश्चन पूछ देगा तो इसको एक्सप्लेन करना होगा आपको। ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट ओबियस है कि जब आप कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट ज़्यादा होगा तो प्रोडक्टिविटी ऑफ प्रोडक्ट भी ज़्यादा होगा। उसी तरीके से इसको समझना है और ये मैंने आपको Term 2 वाले वीडियो में पढ़ाया है, समझाया है अच्छे से, वहाँ से आप समझ लीजिए। बस यहाँ पे आपको शॉर्ट फॉर्म में बता दिया कि टू मार्क्स का ये क्वेश्चन आएगा तो ऐसे लिखिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन है, for a फॉर अ रिएक्शन दिस, देख लिया आपने। What is the order of reaction, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होता है, जो पावर होता है उसको ऐड कर देते हैं, जो आया वैल्यू वो हो गया आपका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 11 है हमारा, give two examples of enzyme catalysed reaction. तो आप देख लें, दो एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन यहाँ पे इन्वर्शन ऑफ केन शुगर दे दिया और दूसरा decomposition of urea into ammonia and carbon dioxide. ठीक है, दिख रहा है आपको, ये आप ध्यान दे दें, ये सब आप जानते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ मैंने यहाँ आंसर आपको कलेक्ट करके दे दिया है ताकि आप बहुत सारे बच्चे कमेंट में डालते हैं कि मैम सॉल्यूशन भी बता दीजिए, तो सॉल्यूशन के साथ मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, what is meant by activity and selectivity of catalyst. ठीक है, activity of catalyst is extent to which a catalyst can increase the rate of reaction. It depends upon the strength of chemisorption. Selectivity of catalyst is, uh, is its ability to direct a reaction to yield a particular product. ठीक है, the action of catalyst is highly selective in nature. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 है हमारा, adsorption is an exothermic process, explain. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इसका। तो during adsorption there is adsorption और एब्जॉर्प्शन दोनों अलग अलग होता है। ठीक है, during adsorption there is a there is always a decrease in residual forces of surface, there therefore the surface energy decreases which appears as heat, therefore adsorption is exothermic process. ये हो सकता है क्वेश्चन आ जाए, बहुत स्ट्रांग फीलिंग है मुझे कि ये क्वेश्चन आ सकता है आपको, ये आपका सरफेस chemistry का क्वेश्चन है। ठीक है, आगे बढ़िए। 14 है, explain modern theory of heterogeneous catalyst. According to modern theory of catalyst, the mechanism of heterogeneous catalyst involves following step. Number first, diffusion of reactants on the surface of catalyst. दूसरा, adsorption of reactants molecules on the surface. Third number है occurrence of reaction on the catalyst surface through formation of an intermediate. Fourth है desorption of product from the surface और fifth diffusion of product away from the surface. पहले क्या है, diffusion of reactants on the surface of catalyst. पहले सरफेस ऑफ कैटलिस्ट पे रिएक्टेंट आएगा, उसके बाद रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके इंटरमीडिएट बनाएगा, उसके बाद प्रोडक्ट के फॉर्म में सरफेस से बाहर आएगा, यानी diffusion of product away from surface. तो बस हेट्रोजीनियस में यही चीज़ है, हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट मॉडर्न थ्योरी। तो ये पॉइंट वाइज अगर आप पढ़ लोगे ना तो कोई लॉन्ग क्वेश्चन के टर्म में भी आता है, तो आप इसको थोड़ा थोड़ा एक एक लाइन एक्सप्लेन भी कर दोगे तो आपका काम बन जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा, explain the term with suitable examples, alcosol, aerosol, hydrosol.
तो देखिए आगे का वर्ड पकड़िएगा, है ना, एल्कोसोल है तो एल्कोहल इसमें होगा, और एरोसोल है एयर होगा, हाइड्रो है तो वाटर होगा। तो देखिए एक ही का मैंने डेफिनेशन लिखा है, बाकी सब आप इसी तरह लिख लोगे। A colloidal solution having alcohol as dispersion medium and a solid substance as dispersed phase is called an alcohol, sorry, alcosol. Example colloidal solution of cellulose nitrate in ethyl alcohol. ठीक है, उसी तरह से एरोसोल के लिए आप लिखोगे a colloidal solution having air as dispersion medium and solid substance as dispersed phase. जहाँ पे यहाँ पे अल्कोहल लिखा गया, यहाँ पे आपको क्या करना है, एयर लिख देना है। इसका एग्जाम्पल फॉग हो गया। उसी तरह से हाइड्रोसोल के लिए भी आप लिखोगे a colloidal solution having water as dispersion medium and a solid substance as dispersed phase is called hydrosol. Example हो गया स्टार्च सोल। यहाँ पे हमने 15 क्वेश्चंस देखे हैं, किससे, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिकल काइनेटिक्स और सरफेस chemistry से मिला के। और ये सारे के सारे आपको भी देख के समझ में आ रहा होगा कि वेरी वेरी important questions जो कंपार्टमेंट एग्जाम में पूछे गए हैं, जो important questions हैं सीबीएसई के वो हैं। तो इसका प्रैक्टिस कर लीजिए। और आपने पढ़, मैंने जब पढ़ा होगा तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि कुछ भी टफ नहीं है, बहुत आसान है। बस पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। जिस किसी भी वीडियो को देखते हैं, आप मेरी वीडियो देखते हैं तो भी मेरी भी बात को ध्यान से सुनिए, आप किसी और की वीडियो देख रहे हैं, बातों को ध्यान से सुनिए, समझिए, अपने जहन में बैठाइए, रिपीट कीजिए दिमाग में कि आपसे क्या कहा गया, क्या आपको समझाया जा रहा है। बस उसके बाद आपके लिए सारा कुछ आसान हो जाएगा बच्चों, और आप आराम से पास आउट हो जाओगे कंपार्टमेंट एग्जाम में। तो I hope आपके लिए ये क्वेश्चन यूजफुल हो। यूजफुल हो तो जल्दी जल्दी लाइक कीजिएगा, ढेर सारा कमेंट कीजिएगा, ताकि ऐसे वीडियोज़ और लाने में मदद मिले, मोटिवेशन मिले कि बच्चे बहुत लाइक कर रहे हैं इस वीडियो को, तो चलिए भैया ऐसा वीडियो और भी बनाया जा सकता है। तो चलिए इसी आशा के साथ कि आपको ये वीडियो पसंद आए और आप इसे ढेर सारा लाइक देंगे, उसे ढेर सारा शेयर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्वेश्चंस, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।